आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखिए क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित परिपथों में प्रत्येक में दो ओम द्वाराउपभुक्तशक्तियोंकी तुलना कीजिए। तो यहाँ पर आपको दो परिपथ दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए ए में दिया है और ये बी चित्र है, ठीक है। तो हमको यहाँ पर देखिए दो ओम दिख रहा होगा यहाँ पर, ठीक है। ये देखिए दो ओम है, यहाँ पर दो ओम। इसमें कितना शक्ति है, इसका कितना शक्ति ये उपभोक्त कर रहा है, यहाँ पर कंज्यूम हो रहा है, ठीक है, इसको ज्ञात करना है। तो देखिए शक्ति पहला परिपथ में अगर हम लोग देखें यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए बैटरी लगा हुआ है, ठीक है, कई सेलों को मिलाकर एक बैटरी बनता है, तो छह वोल्ट की बैटरी लगी हुई है, ठीक है, यहाँ पर ए वाले में, ठीक है। तो हमको जो विभवांतर है V का मान यहाँ पर कितना है, छह वोल्ट दिया हुआ है, ठीक है। और देखिए यहाँ पर क्या है, ये कुंजी के है, है ना, ये कभी यहाँ पर बिंदु लगा है बीच में, इसका मतलब क्या है, ये ऑन पोजीशन में, इसमें धारा प्रवाहित हो रही है, आई धारा। अब दो प्रतिरोध है, एक ओम और दो ओम, तो ये दोनों किसमें है, यहाँ पर श्रेणी क्रम में दिख रहे हैं, ये दोनों किसमें, कौन से क्रम में जुड़े हुए हैं, श्रेणी क्रम में, ठीक है। तो देखिए श्रेणी क्रम में अगर हम लोग तुल्य प्रतिरोध निकालेंगे यहाँ पर, तो आर क्या हो जाता है, श्रेणी क्रम में ये जुड़ जाएगा, ठीक है, एक धन यहाँ पर दो है, तो ये कितना हो जाएगा, तीन ओम के बराबर, ठीक है। तो देखिए हमको विभवांतर पता चल गया और यहाँ पर तीन ओम कुल प्रतिरोध भी पता चल गया। तो धारा का मान यहाँ से निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, I बराबर V बटा आर, ओम के नियम से ये हमको मिलता है। V यहाँ पर छह है और ये कितना है, तीन है, तो तीन दूनी छह, तो धारा हमको मिल गया दो एम्पियर, ठीक है। धारा कितना मिल गया इसमें, दो एम्पियर। तो हमको पावर निकालना है दो ओम वाले। देखिए श्रेणी क्रम में क्या होता है ना, दोनों प्रतिरोध में समान धारा बहेगी, ठीक है, इसमें भी दो एम्पियर बहेगी एक ओम वाले में और दो ओम वाले में भी दो एम्पियर बहेगी, एक एम्पियर, हाँ दो एम्पियर की धारा इसमें प्रवाहित होगी, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, देखिए अगर हम लोग पावर निकालेंगे, ठीक है, दो ओम प्रतिरोध वाले में, ठीक है, यहाँ पर ऐसे लिख देता हूँ, दो ओम के प्रतिरोध में शक्ति कितना कंज्यूम कर रहा है ये, तो इसका सूत्र हो जाएगा आई स्क्वायर, ठीक है, और जो हमारा प्रतिरोध है इसको अगर are to मान लेंगे, ठीक है, तो आई स्क्वायर आर ये हमारा सूत्र मिलता है। तो आई का मान दो का वर्ग हो जाएगा, are to मतलब यहाँ पर दो ओम प्रतिरोध, ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा, दो दूनी चार और ये दो, चार दूनी आठ, ये कितना हो जाएगा, हमको किसमें मिलेगा, वाट में मिलेगा, ठीक है, तो चार दूनी आठ वाट मिल गया।
तो दो ओम वाले में जो कितना शक्ति कंज्यूम हो रहा है, आठ वाट, ठीक है। अब हम लोग निकालते हैं दूसरा वाला परिपथ। देखिए इसमें जो विभवांतर का मान है वो चार वोल्ट दिया है, ये ऑन पोजीशन में है, ठीक है, धारा इसमें प्रवाहित हो रही है। अब यहाँ पर क्या है ना, दो ओम और बारह ओम ये दोनों ना समांतर क्रम में है, ठीक है। तो दोनों में क्या है ना, अलग अलग धारा प्रवाहित होती है, आई वन और आई टू, ठीक है। तो इसको कैसे ज्ञात करेंगे हम लोग, देखिए तो यहाँ पर देखिए हमारा जो विभवांतर है V का मान कितना हो जाएगा, चार वोल्ट हो जाएगा। और देखिए समांतर क्रम में विभव बराबर होता है, तो दो ओम में भी उतना ही विभव है, बारह ओम में भी उतना ही विभव है, ठीक है। हमको अगर यहाँ पर पावर निकालना है, देखिए ये ना, इसको हम लोग डायरेक्टली क्या लिखते हैं ना, P1 लिखते हैं, ठीक है, कंफ्यूजन नहीं हो। तो यहाँ पर हमको कौन सा सूत्र लगाना पड़ेगा, यहाँ पर हमको ना V का वर्ग बटा R, तो R यहाँ पर देखिए हमने R2 माना है यहाँ पर, ठीक है। तो ये R1 R2 दोनों समांतर क्रम में है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, तो P2 बराबर हम लोग लिखेंगे V का वर्ग बटा R2, तो V हमारा क्या है, चार वोल्ट, तो चार गुणित चार, ठीक है, और R2 हमारा दो है, तो दो दूनी चार और चार दूनी आठ वाट। तो यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं, P1 बराबर P2 है, तो दोनों ही केस में हमारा पावर कितना मिल रहा है, आठ वाट मिल रहा है। अतः क्या लिख सकते हैं हम लोग, अतः दोनों स्थितियों में समान शक्ति उपभूत हो रही है, ठीक है, दोनों स्थितियों में समान शक्ति उपभुक्त हो रही है, ठीक है, यही हमारा उत्तर हो।
Class 6-12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।